Hello everyone, good morning to all of you and welcome to online study point. दोस्तों आज है 29 मई और आज की इस वीडियो में हम 29 मई से रिलेटेड Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। और यदि आप लोगों को इस वीडियो की PDF चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। और यदि आप चैनल में नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप लोगों को हमारे किसी भी नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में वायुसेना के स्क्वाड्रन फ्लाइंग बुलेट्स में किस लड़ाकू विमान को शामिल किया गया है? तो देखिए इस लड़ाकू विमान का नाम है तेजस एम के वन एफ ओ सी, जिसे कि अभी हाल ही में इंडियन एयरफोर्स में शामिल कर लिया गया है। और देखिए ये जो स्क्वाड्रन है, इस स्क्वाड्रन का संचालन आई ए एफ के जो यानी कि इंडियन एयरफोर्स के जो एयर चीफ मार्शल हैं आर के एस भदौरिया, इन्होंने किया है। और ये हवा से हवा में ईंधन भरने के लिए सक्षम है और साथ ही इस तरह के विमान को शामिल करने वाला इंडियन एयरफोर्स का ये पहला स्क्वाड्रन है, इसलिए इनका नाम आप याद रखेंगे। इसका नाम है तेजस एम के वन एफ ओ सी। अब यहाँ से इम्पॉर्टेंट है इंडियन एयरफोर्स, इसकी स्थापना हुई थी 8 अक्टूबर 1932 में, हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। और प्रेजेंट टाइम में हमारे एयर चीफ मार्शल कौन है, तो अभी मैंने बताया है आर के एस भदौरिया। और वाइस एयर चीफ मार्शल कौन है, तो ये है एच एस अरोड़ा। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में इंडियन एयरफोर्स के द्वारा ऑपरेशन संजीवनी की शुरुआत की गई थी। और ये जो ऑपरेशन संजीवनी है इसकी शुरुआत क्यों की गई थी? इसके थ्रू मालदीव को 6.2 मिलियन टन असेंशियल मेडिकल सामान पहुंचाया गया था इंडियन एयरफोर्स के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने राइट्स इशू से रिलेटेड प्रश्नों का जवाब देने के लिए व्हाट्सएप चैटबॉट लॉन्च किया है? तो ये भी हाल ही में लॉन्च किया है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने। तो देखिए हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने अपने 2.6 मिलियन शेयर होल्डर्स के राइट्स इशू यानी कि अधिकारों से रिलेटेड जो मुद्दे हैं उन्हें सुलझाने के लिए व्हाट्सएप चैटबॉट लॉन्च किया है। और ये एक ऐसा पहला चैटबॉट है जिसे सार्वजनिक तौर पर लॉन्च किया गया है और जो व्हाट्सएप पर अवेलेबल है, और इसे ही लॉन्च कर दिया है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड ने। रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के एमडी और अध्यक्ष कौन हैं? तो ये हैं मुकेश अंबानी जी, जो कि भारत के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। साथ ही जो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड है ये 10 ट्रिलियन का मार्केट कैप क्रॉस करने वाली भारत की पहली कंपनी बनी है। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो कुछ समय पहले मैंने आप लोग बताया था कोविड नाइन्टीन के लिए समर्पित देश का पहला हॉस्पिटल ये बनाया गया है मुंबई में, जिसका नाम है सेवन हिल्स हॉस्पिटल, और ये बनाया गया है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड के ही द्वारा।
और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point के GK ब्रह्मास्त्र PDF को परचेस नहीं किया है तो इसे आप परचेस कर सकते हैं। इस मास्टर PDF में हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, इकोनॉमी और करंट अफेयर के सारे टॉपिक कवर्ड हैं, जो कि आपके आगामी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फिच ने वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत फोरकास्ट की है? तो ये फोरकास्ट की गई है पाँच प्रतिशत। देखिए, हाल ही में फिच रेटिंग ने अपना एक नया ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक जारी किया है और इसके अनुसार इसने बताया है कि इंडिया की जीडीपी वर्ष 2021 में रहेगी पाँच प्रतिशत, जबकि यदि ग्लोबली देखा जाए यानी कि वैश्विक जीडीपी ये अनुमानित की गई है चार दशमलव छः प्रतिशत। अनुमानित की किसने है? फिच ने। तो इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, जो फिच है ये एक अमेरिकन क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है। इसकी स्थापना हुई थी 1914 में। स्थापना की किसने थी? जॉन मूडी ने। और प्रेजेंट टाइम में इसके सीईओ कौन है? तो ये हैं पॉल टेलर। तो इनका नाम भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है, हाल ही में ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की नई सीएमडी कौन बनी है? तो ये भी हाल ही में बन गई है एस एन राजेश्वरी। और एस एन राजेश्वरी ये है एक चार्टर अकाउंटेंट और ये रिप्लेस करेंगी ए वी गिरजा को। ए वी गिरजा के स्थान पर अब एस एन राजेश्वरी ये बन गई हैं ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी की नई सीएमडी। तो इसके बारे में जान लेते हैं। ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी इसकी स्थापना हुई थी 12 सितंबर 1947 में। हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो देखिए हाल ही में जो जानवी फूकन है, इन्हें अभी हाल ही में फिक्की लेडीज़ ऑर्गेनाइजेशन की नई राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, कार्मेन रेनहार्ट। तो हाल ही में वर्ल्ड बैंक ग्रुप की ये नई उपाध्यक्ष और सलाहकार बनी हैं, जबकि जो देवजानी घोष हैं ये बनाई गई हैं नैसकॉम की अध्यक्ष। नैसकॉम यानी कि National Association of Software and Services Companies. Next है, हाल ही में कोरोना संकट के बीच दुनिया के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो ये भी हाल ही में बन गए हैं मार्क जकरबर्ग, जो कि है फेसबुक के संस्थापक, और ये बने हैं सबसे अमीर व्यक्ति। और देखिए अमेरिका में यदि देखा जाए तो अरबपतियों की लिस्ट में पंद्रह प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। देखिए इसमें पहले स्थान पर कौन है? तो ये हैं जेफ बेजोस, जो कि हैं अमेज़ॉन के संस्थापक। बिल गेट्स ये हैं माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक। हालांकि माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना बिल गेट्स और पॉल एलन इन दोनों ने ही मिलकर की थी 1975 में, लेकिन पॉल एलन का निधन हो चुका है और बिल गेट्स ये हैं विश्व के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति और मार्क जकरबर्ग ये हैं तीसरे स्थान पर, जबकि मुकेश अंबानी जी ये हैं इंडिया के सबसे अमीर व्यक्ति। और ये मैंने आप लोग बताया था कि ये एशिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति हैं, लेकिन अब ये रैंकिंग चेंज हो चुकी है, ये वापस से एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति बन चुके हैं।
नेक्स्ट है, हाल ही में फेसबुक ने कौन सा वीडियो कॉलिंग ऐप डेवलप किया है? तो हाल ही में फेसबुक के द्वारा डेवलप किया गया है कैचअप ऐप। इसके बारे में आप लोग बता दूं, देखिए ये जो एप्लीकेशन है ये बिना फेसबुक अकाउंट के काम करेगा और इस एक ऐप में एक साथ आठ यूज़र वीडियो कॉलिंग कर पाएंगे। और ये ऐप ये भी बता देगा कि यूज़र वीडियो कॉल लेने के लिए अवेलेबल है या नहीं। और इसी एप्लीकेशन को लॉन्च कर दिया है फेसबुक ने। तो फेसबुक के बारे में जान लेते हैं। इसकी स्थापना हुई थी 2004 में। स्थापना की किसने थी? मार्क जकरबर्ग ने। और अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया है मार्क जकरबर्ग ये बन गए हैं विश्व के तीसरे सबसे अमीर व्यक्ति। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने अपने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया है? तो ये परीक्षण किया गया है चाइना के द्वारा। और इस ड्रोन का नाम क्या है? तो इसका नाम है A R five hundred C, जिसे कि बनाया गया है ए वी आई सी ने, यानी कि aviation industries corporation of China. इसके द्वारा इस ड्रोन को डेवलप किया गया है। और इस मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का उपयोग इंडो तिब्बत बॉर्डर पर किया जा सकता है, जिसे कि डेवलप किया है चाइना ने। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं चाइना के बारे में। आप मैप में देख सकते हैं चाइना की लोकेशन, ये आता है एशिया महाद्वीप के अंतर्गत। चाइना जो कि विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश है, दूसरे स्थान पर है अपना देश भारत। देखिए यदि आपसे पूछा जाए कि एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो ये है यांगची रिवर, जो कि प्रवाहित होती है चाइना में ही। जैसे कि भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा। एशिया की सबसे लंबी नदी है यांगची। वैसे ही विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये है नील नदी। और ये कहाँ है? ये है अफ्रीका में। ये है अफ्रीका की लोकेशन। और हम एशिया महाद्वीप से क्या याद रख सकते हैं? तो देखिए एशिया महाद्वीप में सबसे अधिक टिन उत्पादक देश ये चाइना ही है। पहले मलेशिया था लेकिन अब चाइना है। तो ये आप याद रखेंगे। यहाँ की कैपिटल क्या है? बीजिंग। करेंसी है रेन मिनवी। और यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? शी जिनपिंग। भारत और चाइना के बीच एक एक्सरसाइज होती है, एक्सरसाइज का नाम है हैंड इन हैंड, और ये आयोजित की गई थी मेघालय के उमरोई में। नेक्स्ट है, हाल ही में एनडीबी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो ये भी हाल ही में नियुक्त किए गए हैं मार्कोज ट्राइजो। एनडीबी यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसके बारे में जान लेते हैं। न्यू डेवलपमेंट बैंक, इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? ये स्थित है चाइना में। और चाइना में भी कहाँ? चाइना के संघाई में। देखिए प्रेजेंट टाइम में अध्यक्ष तो हैं के वी कामत, लेकिन जल्द ही इनका स्थान लेने वाले हैं मार्कोज ट्राइजो, जो कि हैं ब्राज़ील से। और इसी क्रम में उपाध्यक्ष की भी नियुक्ति होने वाली है। उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है भारत के ही अनिल किशोर को। तो इनका नाम भी आप याद रखेंगे। अब यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो मात्सुगु अस्कावा, ये हैं एडीबी के अध्यक्ष, यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष। डेविड मलपास, ये हैं वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष। अच्छा, डेविड लिप्टन कौन है? क्या ये आईएमएफ से रिलेटेड है? ये है कौन? इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में पद्मश्री से सम्मानित उर्दू लेखक का निधन हुआ है, इनका नाम क्या था? तो देखिए, इनका नाम था मुज्तबा हुसैन। इनका जन्म 1936 में हैदराबाद में हुआ था और इन्हें उर्दू के मार्क ट्वेन की उपाधि दी गई थी, मार्क ट्वेन की उपाधि। और इन्होंने अपने साहित्यिक जीवन की शुरुआत की थी सियासत से, जो कि हैदराबाद से प्रकाशित एक मुख्य उर्दू दैनिक था। और 2007 में इन्हें इंडिया के चौथे हाईएस्ट सिविलियन ऑनर पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो पहले नंबर पर आता है भारत रत्न, इसके बाद पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण और चौथा हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है पद्मश्री। अब यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो हाल ही में हाना किमुरा का भी निधन हुआ और ये कौन थी? तो ये एक जापानी प्रो रेसलर थी। एस्ले कपूर ये थे ऑस्ट्रेलियाई प्रो स्टार, इनका भी अभी हाल ही में निधन हुआ। और बलबीर सिंह बलबीर सिंह दोसांझ, इनका नाम इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये भारतीय हॉकी के दिग्गज प्लेयर थे, इनका भी अभी हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के जेवर में नोएडा अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बनाने के लिए गृह मंत्रालय ने किस देश की कंपनी को स्वीकृति दी है? तो ये स्वीकृति अभी हाल ही में दे दी गई है स्विट्ज़रलैंड की कंपनी को। और ये क्वेश्चन मैंने रिवीजन के लिए रखा है। तो देखिए, अभी हाल ही में Swiss firm Zurich airport international AG इस कंपनी को मंजूरी दी है गृह मंत्रालय ने। और ये जो एयरपोर्ट होगा इसमें 5000 हेक्टेयर की भूमि का इस्तेमाल किया जाएगा और 29,000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। और यदि देखा जाए तो इस एरिया का ये तीसरा एयरपोर्ट बनने जा रहा है, क्योंकि इस एरिया का जो पहला एयरपोर्ट है ये है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि है दिल्ली में। दूसरा है गाज़ियाबाद का हिंडन एयरपोर्ट। और हिंडन एयरपोर्ट के बारे में मैंने आप लोग बताया भी है, ये है एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट। और अब एशिया का दूसरा सबसे बड़ा एयरपोर्ट ये बनने जा रहा है नोएडा में, यानी कि जेवर में नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो यहाँ से इम्पॉर्टेंट है स्विट्ज़रलैंड। इसे हम मैप में देख लेते हैं। स्विट्ज़रलैंड ये स्थित है यूरोप महाद्वीप में, ये है अपना एशिया। और यूरोप और एशिया इन दोनों को ही संयुक्त रूप से क्या कहा जाता है? यूरेशिया।
जो कि यूराल पर्वत के द्वारा अलग होती हैं। हम बात कर लेते हैं यूरोप महाद्वीप की। तो देखिए, प्रायद्वीप का प्रायद्वीप ये कहा जाता है यूरोप महाद्वीप को ही। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये जो यूरोप महाद्वीप है ये तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। ऊपर आप देखेंगे नॉर्थ साइड में तो ऊपर में है आर्कटिक सागर, इसके बाद पश्चिम में है अटलांटिक सागर और इसके नीचे में यहाँ पर है भूमध्य सागर। ये तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, इसलिए कहा जाता है प्रायद्वीप का प्रायद्वीप। यूरोप का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? तो ये है माउंट एल्ब्रुस, जिसकी ऊंचाई है 5642 मीटर। और यूरोप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? ये है वोल्गा रिवर। हम बात कर रहे हैं स्विट्ज़रलैंड की। तो देखिए, यूरोप का खेल का मैदान ये कहा जाता है स्विट्ज़रलैंड को ही। तो ये सभी फैक्ट हैं यूरोप महाद्वीप से जो कि आप लोगों को मालूम होने चाहिए। कल मैंने आप लोगों से पूछा था, हाल ही में खेलों को उद्योग का दर्जा देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो इसका राइट आंसर था मिजोरम। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में नाइजर में भारत के नेक्स्ट एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। और यही रिक्वेस्ट आज भी करूंगी कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और वापस से ट्रेंडिंग में लाना है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.